प्यार में धोखा, प्रेमिका का सिर काटकर नहर में फेंका। उत्तर प्रदेश के बहराइच जिले से एक हिला देने वाली खबर सामने आई है, जिसमें प्रेम में पागल एक युवक ने अपनी प्रेमिका का सिर काटकर उसकी हत्या कर दी। इस खौफनाक वारदात के बाद उसने सिर को नहर में फेंक दिया और बाकी शरीर को झाड़ियों में छोड़कर फरार हो गया। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है और मामले की तहकीकात जारी है। बहराइच जिले के थाना रूपेडीहा क्षेत्र के जमोक गांव में यह दिल दहलाने वाली घटना सामने आई है। 20 वर्षीय शीबा, जो अपने मामा हशमत अली के घर रहती थी, अचानक गायब हो गई। उसके मामा मामी ने उसे काफी ढूंढा, लेकिन उसका कहीं कोई सुराग नहीं मिला। अंततः 22 जुलाई को उन्होंने थाना रूपेडीहा में उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई। जांच के दौरान पुलिस को पता चला कि शीबा का संपर्क अरुण नामक युवक से था, जो जमोक गांव के पास वाले गांव में रहता था। अरुण और शीबा एक ही स्कूल में पढ़ते थे और उनकी दोस्ती धीरे धीरे प्यार में बदल गई थी। हालांकि दोनों के अलग अलग समुदायों से होने के कारण उनके बीच का यह प्यार खतरनाक मोड़ ले सकता था, जिसका अंदेशा पुलिस को भी नहीं था। तेईस जुलाई को थाना नानापारा कोतवाली क्षेत्र के हांडा बसेहरी गांव के पास झाड़ियों में एक युवती की सिर कटी लाश मिलने से पुलिस के होश उड़ गए। शव का हाथ भी कटा हुआ था और उसकी हालत देखकर पुलिस को मामले की गंभीरता का अंदाजा हो गया। जांच के दौरान शव के दाहिने पैर में बंधे एक काले धागे से पुलिस को यह पता चला कि यह शव शीबा का हो सकता है। शीबा के मामा मामी ने शव की पहचान कर ली, जिससे मामले की पुष्टि हो गई। पुलिस ने शक के आधार पर अरुण को हिरासत में लिया और उससे गहन पूछताछ की। अरुण ने कबूल किया कि उसने अपने दोस्त कुलदीप विश्वकर्मा के साथ मिलकर इस जघन्य अपराध को अंजाम दिया। अरुण ने बताया कि वह शीबा से प्यार करता था, लेकिन उसके घर वालों के दबाव और शीबा के लगातार शादी के लिए जोर डालने के कारण उसने उसे मारने का फैसला किया। अरुण और उसके साथी ने शीबा को 22 जुलाई को संदीप जायसवाल के भट्ठे पर बुलाया। वहां से वे उसे बाइक पर बैठाकर गांव से दूर झाड़ियों में ले गए, जहां अरुण ने उसकी गला दबाकर हत्या कर दी। इसके बाद उसने शीबा का सिर और हाथ काट दिए और उसकी पहचान मिटाने के लिए उसके कपड़े उतारकर नहर में फेंक दी। पुलिस ने मामले की तफ्तीश करते हुए अरुण और कुलदीप को गिरफ्तार कर लिया है। इस खौफनाक हत्या ने पूरे जिले को झकझोर कर रख दिया है। पुलिस ने इस मामले में आरोपियों के खिलाफ कठोर कार्रवाई का आश्वासन दिया है। यह घटना एक बार फिर से साबित करती है कि प्यार में धोखा और समाज के दबाव के चलते इंसान किस हद तक जा सकता है। बहराइच की इस घटना ने न केवल एक मासूम जान को छीन लिया, बल्कि समाज को एक बार फिर से सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिर हम किस दिशा में जा रहे हैं।